हेलो दोस्तों, बेटा कैसे हैं आप लोग? तो आज हम डिस्कस कर रहे हैं एक बहुत ही अच्छे expression पे जो हम Mechanical properties of fluid में आगे बढ़ के लेंगे। हमने देखिए capillary action पे बनाया था वीडियो। Capillary action को आपने सबने पसंद भी किया था, कल हमने experiment परफॉर्म किया था। मैंने आपको बोला था कि liquid rises inside the capillary tube. अब हमें expression के जरिए बहुत ही सिंपल expression होने वाला है और मेरे हिसाब से आपके एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो आज का हमारा expression कौन सा है? Expression फॉर rise और fall of liquid inside the capillary tube. इसका मतलब क्या, यानी हम क्या निकालने वाले हैं? हम निकालने वाले हैं ये जो liquid rise हो रहा है, समझ लीजिए इसकी हाइट कितनी है, एच है। हाइट कितनी है, एच। तो इस हाइट का, एच का फॉर्मूला क्या होगा, ये हमें आज क्या करना है, निकालना है कि what will be the formula for H, और एच किस पे डिपेंडेंट है, एच किस पे डिपेंडेंट नहीं है, ये सब हमें क्या करना है, निकालना है। और ये एक expression है जो बहुत सालों से, बहुत सालों से कंटिन्यू एग्जाम में क्या हो रहा है, आ रहा है। ये expression बड़ा नहीं है बेटा, छोटा expression है, इसलिए मैक्सिमम कितने मार्क्स के लिए आ सकता है, तीन मार्क्स के लिए इसे हम प्रिपेयर करेंगे। छोटा है ना क्या, इसका जो प्रूफ है वो मैथमेटिकल प्रूफ सिर्फ तीन से चार स्टेप्स का है, लेकिन उसके लिए हमें लिखना और कंसीडर बहुत करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे इस लेक्चर में, पहले हम उसको प्रूव करेंगे हमारे हिसाब से कि एग्जैक्टली उसका प्रूफ है कैसा, इसको में forces कौन-कौन से कंसीडर करने पड़ते हैं। और हमें आज एज डिवाइस करके तौर पे ज्यादा experiment तो नहीं है, लेकिन आज इस बैंगल का हमें बहुत ज्यादा क्या होगा, यूज होने वाला है, ताकि आपको इक्वेशन क्या हो जाए, समझ में आ जाए। तो हम उसको आगे बढ़ाएंगे, लेके चलेंगे। तो रेडी है सब आप लोग? तो कमेंट बॉक्स में लिखिए बेटा कि रेडी है, हम आगे बढ़ते हैं और इसी डायग्राम को हम क्या करेंगे, साथ में हमारे रखेंगे। मैं पहले थियोरेटिकली और रफली उसे समझा के दूंगा, फिर हम उसे डिटेल में कि एग्जाम में कैसा लिखना है वैसे हम उसको क्या करेंगे, पढ़ेंगे। तो बहुत ही शांति से आगे बढ़ेंगे, पूरा वीडियो आपको देखना है। और बेटा डिस्क्रिप्शन में दी गई सारी लिंक्स का यूज करके पुराने वीडियोस भी आप देख सकते हैं। जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है, वो भी कर लीजिए, ताकि हम क्या कर सके, आगे बढ़ सके। मैं ज्यादा बोलता नहीं हूं इसके लिए, लेकिन आपने करना चाहिए। तो आगे बढ़ते हैं और हमारा expression स्टार्ट करते हैं। अब समझ लीजिए हमने एक ग्लास की capillary किसमें, किसमें डिप की है, इमर्स की है, liquid में इमर्स की है। और liquid क्या हो गया, rise हो गया at a height H. Consideration बाद में कर लेंगे, पहले expression समझ ले। अब ये जो liquid column बढ़ा है अगेंस्ट द ग्रेविटी, ये जो ऊपर गया है बेटा, इसको शांति से देखिए, ये जो इतना liquid column ऊपर गया है उसका वेट, वेट, वेट किसका, weight of risen liquid इसका वेट जो ऊपर चढ़ा है उस लिक्विड का वेट इज इक्वल्स टू, हम क्या कह सकते हैं, ये अगेंस्ट द ग्रेविटी है। ये कैसा है, अगेंस्ट द ग्रेविटी। इसका जो ऊपर चढ़ना वो अगेंस्ट द ग्रेविटी है और इसका जो वेट है वो कैसा हो रहा है, डाउनवर्ड डायरेक्शन। यानी हमने कहां पे कर लिया, ये जो ब्लैक कलर का फोर्स है ये हमारा क्या है, वेट है, और ये रेड कलर का जो ऊपर की तरफ फोर्स है वो 100% उसे क्या कर रहा है, बैलेंस कर रहा है। तो हम क्या कहेंगे, अपवर्ड फोर्स। अगर ये हमें मिल जाए ये दोनों चीजें, अब वेट of liquid column तो हम लिख सकते हैं कि mg है, लेकिन अपवर्ड फोर्स कौन सा है, ये ऊपर की तरफ कौन सा फोर्स लग रहा है, ये अगर हमें मिल जाए तो हमारा expression ही खत्म हो जाए। आपको समझ में आ रहा है ना? देखिए एक बार मैं फिर से आपको थोड़ा सा डेमोन्स्ट्रेट करके बोलता हूं कि हमारा ये समझ लीजिए ग्लास यानी क्या है, capillary है जो हमने इसमें अंदर डाल दी है। आ रहा समझ में? ये ग्लास समझ लीजिए अंदर डाल दिया। अब लिक्विड कैसा चढ़ गया, ऊपर चढ़ गया। अब ऊपर से अगर देखेंगे तो इसी सरकमफरेंस पे हमें क्या दिखेगा कि भाई लिक्विड ऊपर आ गया है, हैं? ऊपर यहां तक लिक्विड आ गया है। तो लिक्विड का जो वेट है वो किधर, कौन सी डायरेक्शन को जाएगा, वर्टिकली डाउनवर्ड। और एक सर्टन अमाउंट ऑफ फोर्स, वो फोर्स कौन सा है वही ढूंढना इस expression का काम है। वो कौन सा फोर्स लगता है जो अपवर्ड डायरेक्शन को लगता है, वो एक अपवर्ड डायरेक्शन को एक फोर्स है जो फोर्स वेट को क्या कर रहा है, बैलेंस कर रहा है। और उसे अगर हमने निकाल लिया तो हमारा expression क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो mg तो किधर जा रहा है, वर्टिकली डाउनवर्ड। और एक दे-, एक देखिए इस expression में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या रहेगी, हम जब बोर्ड पे नहीं तो पेपर पे डायग्राम निकालते हैं तब हमें टू डायमेंशनल डायग्राम दिखती है, लेकिन एक्चुअली वो जो सरफेस है, वो जो capillary है, वो तो सर्कुलर है, वो तो ऐसे पूरी टू पाई आर के लेवल पे ऊपर आने वाली है, है कि नहीं है? तो टू पाई आर का कंपोनेंट भी यहाँ पे क्या रहेगा, इंपॉर्टेंट रहेगा, तो उसे भी एक बार देखते हैं। अब फोर्स के बारे में डिस्कस करते हैं जो यहाँ पे एक्ट हो रहा है। अब अपवर्ड फोर्स को समझने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे surface tension के फोर्स को समझने की कोशिश करेंगे। Surface tension का फोर्स बेटा हमेशा कैसा रहेगा, टेंजेंशियल रहेगा। टेंजेंशियल क्यों, हमने एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट में भी देखा था, this is the force of surface tension. और वो कैसा ड्रॉ होता है, tangent to the point of contact. यहां पे tangent to the point of contact हुआ। ये टेंजेंट सिर्फ एक जगह पे मैंने ड्रॉ की है डायग्राम में, लेकिन बेटा ये जो टेंजेंट रहेगी ये पूरे सरकमफरेंस पे रहेगी ना, यहां पे, यहां पे, यहां पे, यहां पे, यहां पे, यहां पे, सब तरफ ये फोर्स रहेगा। अब आप देखिए इस लिक्विड का वेट जा रहा है वर्टिकली डाउनवर्ड और टेंजेंशियल फोर्स है वर्टिकली, और कैसा है, टेंजेंशियल surface tension का फोर्स है टेंजेंशियल। ये दोनों forces बैलेंस्ड है क्या? देखिए हम यहां पे भी निकाल सकते हैं। हम यहां पे ले लिया डाउनवर्ड डायरेक्शन की तरफ एक फोर्स आ गया हमारा, कौन सा फोर्स है, mg। mg is the weight of liquid column. और यहां से इधर हमारा कौन सा फोर्स आ गया, Force of surface tension. अब ये स्ट्रक्चर तो बैलेंस नहीं है, अगर ये बैलेंस नहीं है तो हमें क्या करना पड़ेगा, रिजॉल्व करना पड़ेगा। और कैसे रिजॉल्व करेंगे, किसको रिजॉल्व कर सकते हैं, फोर्स ऑफ surface tension को। और इन टर्म्स ऑफ कैसे, F cos theta, F sine theta, इनमें हम क्या कर देंगे, रिजॉल्व कर देंगे। यानी समझ लीजिए जो बैलेंस करने वाला कंपोनेंट है वो हमेशा कौन सा रहेगा, कॉस थीटा, और हमारा हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कौन सा रहेगा, साइन थीटा। यानी हमने यहां पे क्या कर लिया, एफ साइन थीटा एंड ऊपर जाने वाला कंपोनेंट कौन सा है, एफ कॉस थीटा। यानी यहां पे भी क्या होगा, इधर की तरफ आने वाला फोर्स ये कौन सा होगा, एफ साइन थीटा, और ऊपर की तरफ जाने वाला फोर्स कौन सा होगा, एफ कॉस थीटा। आ रहा है आपको समझ में? अब ये फोर्स कौन सा एक्ट हो रहा है, तो हम इस सारे फोर्स के स्ट्रक्चर को, फोर्स को रिप्लेस करके क्या सकते हैं, ये कौन सा टेंशन है बेटा हमारा, surface tension है, जो हमारे तरफ सब तरफ क्या हो रहा है, एक्ट हो रहा है। यानी एक हो गया टी और एक हो गया कौन सा, टी साइन थीटा, एक कौन सा हो गया टी कॉस थीटा। अब टी कॉस थीटा सिर्फ एक जगह पे थोड़ी रहेगा, ये पूरा सरकमफरेंस स्ट्रक्चर है जहां पे हर एक जगह पे, यहां पे टी कॉस थीटा है, यहां पे टी कॉस थीटा, यहां पे टी कॉस थीटा, यहां पे टी कॉस थीटा, यानी पूरा T cos theta multiplied by क्या बन गया हमारा, टू पाई आर बन गया। ये टोटल कौन सा फोर्स है, अपवर्ड फोर्स है। ये कौन सा फोर्स बन गया हमारा, टोटल अपवर्ड फोर्स। और हम कैलकुलेट करने के लिए सरकमफरेंस क्यों कंसीडर कर लिया, टू पाई आर क्यों कंसीडर कर लिया, क्योंकि ये जो एक टी कॉस थीटा है समझ लीजिए वो यहां पे निकाल लिया आपने, यहां पे आपने टी कॉस थीटा निकाल लिया, लेकिन टी कॉस थीटा सिर्फ यहां पे थोड़ी रहेगा, कॉन्टैक्ट तो पूरे सरकमफरेंस के साथ है। तो ये पूरा कॉन्टैक्ट समझ लीजिए, ये भी एक टी कॉस थीटा है, ब्लू भी एक रेड टी कॉस थीटा है, ये भी टी कॉस थीटा, सब जगह पे टी कॉस थीटा एक्ट होगा। So T cos theta will act along all the circumference and our expression will be T cos theta multiplied by 2 pi r. ये कौन सा फोर्स हो गया हमारा, टोटल अपवर्ड फोर्स। कौन सा फोर्स है हमारा, टोटल अपवर्ड फोर्स। यानी मैं T cos theta multiplied by 2 pi r को उठा के यहां पे लिख सकता हूं, जहां पे हमारा expression सॉल्व करना शुरू है। यानी मैं क्या लिख सकता हूं कि M G it is acting vertically downward, और पूरे एम जी को बैलेंस करने के लिए ऊपर अपवर्ड की तरफ कौन सा फोर्स एक्ट हो रहा है, कंपोनेंट है T cos theta multiplied by 2 pi r. यानी देखिए surface tension का फोर्स है टी, हमने कंसीडर किया surface tension कितना है टी, कॉस थीटा उसका कौन सा कंपोनेंट है, वर्टिकल कंपोनेंट, और टू पाई आर कैसा क्या इंडिकेट करता है, 2 pi r indicate that it acts along the circumference. अब हमें इस पे से ही किसकी वैल्यू निकालनी है, हाइट की। हमारा expression तो चालू था rise इन हाइट, अब यहां पे एच कहां पे है, तो एच तो लाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हम क्या लिख सकते हैं बेटा, वो तो अब हमारा खेल रह गया है, हमारा expression इससे आगे अब नहीं जाएगा। हम क्या कर सकते हैं, but रो, रो नाम की क्वांटिटी हम इंट्रोड्यूस करेंगे। रो क्या है हमारी? density है। density, density का मीनिंग क्या होता है? Density is equals to mass upon volume. और हमारे expression में क्या है? एम है, मास है, तो हम लिख सकते हैं mass is equals to density multiplied by volume. उसे भी यहां पे क्या कर लेंगे? सब्स्टिट्यूट कर लेंगे। हो गया expression. अब बचा क्या? हम expression बनाएंगे। देखिए, rho into volume into g is equals to T cos theta multiplied by क्या बन गया? टू पाई आर. अभी भी क्या नहीं दिख रहा है? एच नहीं दिख रहा है। हमने क्या किया देखिए एक बार expression को मैं एक बार फिर से बोलता हूं। हमने सबसे पहले ये डिसाइड किया कि जो liquid कॉलम ऊपर जा रहा है उसका पूरा वेट कौन सी तरफ जा रहा है? वर्टिकली डाउनवर्ड तरफ। अब ये जो पूरा वेट वर्टिकली डाउनवर्ड है तो उसको बैलेंस करने के लिए कोई ना कोई कंपोनेंट तो अपवर्ड डायरेक्शन में होगा। अब वो कंपोनेंट हमें ढूंढने के लिए हमने कंसीडर की टेंजेंशियल फोर्स कौन सा? Surface tension. क्यों surface tension कंसीडर किया बेटा? क्योंकि इस चैप्टर में वो एक ही फोर्स चल रहा है, that is force of surface tension. अब इस टेंजेंशियल फोर्स को एमजी बैलेंस नहीं कर सकता था because they were not balance. अब हम क्या कर रहे थे कि हमने टेंशन को रिजॉल्व किया। कैसे रिजॉल्व किया? In T cos theta and T sine theta. अब टी साइन थीटा तो हमारे लिए काम का नहीं है, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है जिसका capillary rise में कोई फायदा नहीं है। It does not contribute in capillary rise. So बच गया कौन? T cos theta. T cos theta balancing component है, वैसे भी सबसे वो बैलेंस करने वाला ही कंपोनेंट है, बट एक ही चीज है कि सिर्फ एक जगह पे बैलेंस नहीं है। देखिए ये अगर पूरा शेप है उस liquid कॉलम का जो यहां पे rise हो गया है, तो ये एक जगह पे बैलेंस नहीं है, ये सब जगह पे बैलेंस है। ये अगर सब जगह पे बैलेंस है तो टी कॉस थीटा एक, ऐसे टी कॉस थीटा पूरे सरकमफरेंस पे रहेंगे। तो पूरे सरकमफरेंस पे अगर रहेंगे तो सरकमफरेंस की वैल्यू कितनी है? टू पाई आर है। तो हमारा कंपोनेंट कौन सा हो गया? Two T cos theta multiplied by two pi r. ये कंप्लीट कौन सा फोर्स है? वर्टिकल अपवर्ड फोर्स। तो मैंने ये यहां पे लिख लिया। तो upward force is equal to T cos theta multiplied by two pi r. अब हमें वैल्यू निकालनी है एच की। तो क्या करें? तो एच निकालने के लिए हमने एम का इस्तेमाल किया और density is equals to क्या लिख लिया? मास अपॉन वॉल्यूम। समझ में आ रहा है आपको? तो density is equals to क्या लिख लिया? Mass upon volume, and mass is equals to rho into volume. फिर भी आप कह रहे हैं कि एच नहीं दिख रहा है, दिख रहा है ना बेटा। वॉल्यूम किसका है? Volume of liquid column. अब ये कौन सा शेप है? सिलेंड्रिकल शेप है। तो वॉल्यूम के लिए मैं क्या लिख सकता हूं? पाई आर स्क्वायर एच, वो वॉल्यूम का फॉर्मूला है। आ गया पाई आर स्क्वायर एच। बाकी rho into g as it is, T cos theta multiplied by क्या हो गया? टू पाई आर. क्या क्या कैंसिल हो रहा है? Pi cancel, r cancel, pi cancel, r cancel, यानी जो बचा वो हम क्या कर सकते हैं? एज ए expression लिख सकते हैं। हमें वैल्यू निकालनी थी एच की। H can be indicated as two T cos theta upon rho R multiplied by g, ये हमारा आ गया expression जिसे हम कह सकते हैं this is the expression for rise in height inside the capillary tube. H is equals to कितना, two T cos theta upon rho R G, inversely proportional to R. R क्या, radius of this particular capillary. आ गया। density, density के density of liquid. अब आप देखिए density से कैसा प्रोपोर्शनल है, इनवर्स प्रोपोर्शनल है, यानी ज्यादा डेंस अगर liquid होगा तो हाइट की rise कैसी होगी, कम होगी। अब आप कहेंगे सर डेप्थ, आपने fall का भी expression निकालना था, और fall का expression भी यही रहेगा, डेप्थ का फॉर्मूला वही बनेगा, depth is equals to two T cos theta upon rho R G, वही formula, because process is same, दोनों तरफ प्रोसेस कैसी है, सेम है। ये सिर्फ कौन से liquid के लिए, अगर liquid कैसा है, पार्शियली वेटिंग द सरफेस है तो ये स्ट्रक्चर लगेगा, liquid which does not wetting the surface है तो ये फॉर्मूला आएगा। बाकी डायग्राम में सिर्फ क्या होगा, fall होगा। तो इसलिए एक कौन से तो भी डायरेक्शन में हम क्या कर सकते हैं, इसे पढ़ सकते हैं। तो H is equals to formula क्या आ गया, two T cos theta upon rho R G. बेटा कमेंट सेक्शन में लिखते रहिए कि समझ में आ गया है, और expression का फॉर्मूला क्या है, एक ही है, आ गया बेटा। तो चमकने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे है क्या, सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, तो दो चीजें समझना जरूरी है कि expression खड़ा कहां पे होता है। expression खड़ा होता है सबसे पहले कि वेट of liquid column कहां पे जाएगा। तो ये जो वेट है, ये जो मैंने अभी रेड कलर में देखिए यहाँ पे मार्क किया, ये सारा वेट कौन से डायरेक्शन पे जाएगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में। इसको हमने क्या लिख लिया, एमजी लिख लिया, लिख लिया। अब ये सिर्फ अगर डाउनवर्ड डायरेक्शन में होता तो ये ऊपर नहीं चढ़ सकता था, यानी there is something, there is certain amount of force which is acting in vertically upward direction which is balancing this mg। समझा? तो इस mg को बैलेंस करने के लिए जो फोर्स एक्ट हो रहा है वो हमें ढूंढना था, और उस फोर्स को हमने कंसिडर कर लिया, कौन सा फोर्स है, अपवर्ड फोर्स है। अब उस अपवर्ड फोर्स की तलाश में हमने एक फोर्स ढूंढने की कोशिश की जो इस सरफेस पे एक्ट हो रहा है, जो ऐसा है, यहां पे हमने उसको जूम किया है। तो वो जो फोर्स हमें दिखा वो फोर्स दिखा surface tension का, देखिए यहां पे ऐसा जो था टेंजेंशियल। अब टेंजेंशियल फोर्स और डाउनवर्ड डायरेक्शन का mg, ये तो एक दूसरे को बैलेंस नहीं कर रहे थे। अब इन्हें बैलेंस करने के लिए हमने टेंशन को, surface tension के फोर्स को हमने क्या कर दिया, रिजॉल्व कर दिया। और कैसा रिजॉल्व किया, एक रिजॉल्यूशन था टी टी साइन थीटा और एक रिजॉल्यूशन था T cos theta. T sine theta हमारे expression में, हमारे rise इन हाइट में कुछ भी कंट्रीब्यूट नहीं किया, तो बचा कौन सा, सिर्फ टी कॉस थीटा। अब टी कॉस थीटा एक ही जगह पे था, ऐसा नहीं है, because हमने हमारे डायग्राम की अच्छाई के लिए एक ही जगह पे निकाला, बाकी तो यहीं पे भी वो टी रहेगा, यहां पे भी वो टी था ही, यहां पे भी वो टी था, यानी सब तरफ वो टी कॉस थीटा था along all this particular circumference.
तो T cos theta multiplied by two pi r हमारा कौन सा फोर्स बन गया, एक्सप्रेस हमारा अपवर्ड फोर्स, और expression खत्म होने को आ गया, क्योंकि क्या बन गया, mg is equals to upward force में अपवर्ड फोर्स की वैल्यू मिल गई ना। देखिए अब मैंने यहां पे जो बात की है वो हम expression में लिखेंगे नहीं, इसलिए मैंने पहले समझना, समझाने के लिए पांच मिनट expression समझा। तो mg is equals to कौन सा फोर्स है, अपवर्ड फोर्स है। अब mg is equals to T cos theta multiplied by क्या बन गया, टू पाई आर. हमें expression निकालना था h का, h कहां से आएगा, तो उसके लिए मास की जगह हमने क्या लिख दिया, रो इंटू वॉल्यूम, क्योंकि मास of liquid तो हमें पता चल ही नहीं सकता जो liquid अंदर है, तो हम कैसे पता चला लगेंगे उसका। तो इसलिए हमने क्या करा, mass upon volume is equals to density के जरिए mass is equals to rho into volume ले ली। अब रो इंटू वॉल्यूम, वॉल्यूम कौन सा शेप है, सिलेंड्रिकल है, तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर क्या है, पाई आर स्क्वायर एच, यहां पे ले लिया। So rho into pi r square h into g is equals to T cos theta two pi r. Expression ही बन गया ना पूरा, पाई कैंसिल आर कैंसिल, तो एच इज इक्वल्स टू कितना बन गया, two T cos theta upon rho r g. यानी यहां पे हम लिख सकते हैं इनवर्सली, ये बाकी का बहुत आसान चीजें रहती है, expression निकालना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आ गया बेटा समझ में? और डेप्थ का फॉर्मूला भी वही रहेगा ना कि कितने डीप capillary में liquid क्या होगा, नीचे जाएगा, तो फॉर्मूला वही है two T cos theta upon rho r g. R radius है किसकी, capillary ट्यूब की। आ गया बेटा समझ में? लिख के देखना है एक बार, मैंने जानबूझ के कहीं पॉज नहीं किया क्योंकि वो फ्लो ब्रेक हो जाता है। आ गया समझ में? तो कमेंट बॉक्स में लिखते रहिए कि समझ में आ गया है और हमें क्या करना है, आगे बढ़ना है। मैं अभी भी पूरा ब-, हम क्या करेंगे, इसको मैं पूरा क्या करता हूं, मिटा देता हूं। हमारा ये ग्लास भी ऊपर रख देते हैं, हमारे बैंगल भी ऊपर रख देते हैं। इसको क्या करेंगे, पूरा मिटाएंगे और अब ऐसे लिखेंगे। अब हम, हम जो आपको ये समझ में आ गया ना, ये आपको कहां पे इंपॉर्टेंट है, सीईटी के लिए इंपॉर्टेंट है, neet के लिए इंपॉर्टेंट है, jee के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये expression अंदरूनी expression. अब बोर्ड के लिए लिखना क्या है, बोर्ड में expression क्या आएगा, obtain the expression for rise in height, rise in height of a liquid column inside the capillary tube. अब जितनी हमने बात की है उतना तो हम नहीं लिखेंगे, हम जो लिखेंगे वो अब कहां पे रहेगा, बोर्ड पे रहेगा। शायद से हमें दो बोर्ड पे लिखना पड़े, लेकिन आप तो समझदार है, आप स्क्रीनशॉट लेते रहते हैं, नहीं तो दो बार लिखते रहते हैं। तो क्या करते हैं, अब बोर्ड के लिए बनाते हैं हमारा क्वेश्चन एग्जैक्टली क्या है और कैसा लिखना है। बेटा जो लिख रहा है वो मुझे लिख के भेजिए, जिन्हें व्हाट्सएप नंबर चाहिए कमेंट बॉक्स में मुझे पूछते रहिए, मैं बताता रहूंगा। तो इसे क्या करते हैं, इसे पोस्ट देते हैं एक बार और हमारा expression इस पे लिखने की कोशिश करते हैं ऑफ rise इन हाइट। तो लिखना है बेटा, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो चलिए expression लिखते हैं। Expression में मैंने अपनी अब, अब तक जितनी बात की है उतनी सब लिखने की कोशिश की है, और हम इसके बाद का expression बोर्ड के बाद इसको पहुंचने के बाद में लिखेंगे, तब तक आप इसे लिख लीजिए। डायग्राम तो आपको समझ में आ ही गई है, resolution of forces कैसा है। फिर भी एक बार बोलता हूं, this is the rise in height. ये जो रेड कलर का था हमारा कौन सा टेंशन था, surface tension. इसके दो कंपोनेंट निकाले, एक टी साइन थीटा, एक है टी कॉस थीटा। इसको ज्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करेंगे डायग्राम को। हमने क्या लिखा है that is much more important. हम क्या कर रहे हैं, when a glass capillary is dipped in the liquid, liquid rises in capillary against gravity. है ये जो rise हो गई। हम क्या कह रहे हैं, hence weight of liquid column must be equal and opposite. ये जो इसका वेट है, इसका वेट कहां पे है, downward. It must be equal and opposite to the component of surface tension force in vertical direction along circumference. ये कौन सा कंपोनेंट है, ये कंपोनेंट है T cos theta along circumference, यानी कहां पे, टू पाई आर पे। तो ये हमने M G is equals to T cos theta into two pi r, ये पहले ही हमने लिख दिया। अब हमें T cos theta into two pi r को खोजने के लिए expression आगे बढ़ाना था, तो हमने कंसीडर किया R is radius of capillary, H is height of liquid column, T is surface tension and rho is density. आ गया। हम क्या कह रहे हैं, force of surface tension is tangential at the point of contact and hence it is resolved as T sin theta. ये हॉरिजॉन्टल है, this does not play any type of role in our calculation, इसका कोई रोल नहीं होता है। तो टी साइन थीटा हमने क्या कर दिया, बाजू में निकाल दिया। टी कॉस थीटा कैसा है, वर्टिकल है, ये बैलेंस कहां पे करता है, M G. But total T cos theta कितना रहेगा, टोटल टी कॉस थीटा रहेगा जो पूरे सरकमफरेंस पे एक्ट करता है। ये छोटी डायग्राम भी मैंने उसके लिए निकाली कि ये सब तरफ एक्ट हो रहा है, यहां पे भी एक्ट हो रहा है, यहां पे भी एक्ट हो रहा है, सब तरफ एक्ट हो रहा है। तो it is acting along total circumference of 2 pi r, therefore it is given by T cos theta multiplied by 2 pi r. और हम जो आखिरी में जो expression जहां से हम कैलकुलेशन करने के लिए शुरू होते हैं, सॉरी, वहां तक आने के लिए हमने क्या लिख दिया यहां पे, M G is equals to क्या बन गया, T cos theta multiplied by क्या हो गया, T cos theta multiplied by 2 pi r. M G is equals to T cos theta multiplied by 2 pi r. ये बन गया हमारा बेसिक फॉर्मूला जिससे हम क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे और expression निकालेंगे। मजा आ गया दोस्तों। ये यहाँ इसे हम सॉल्व करेंगे, लेकिन लिखना, लिखावट अच्छी है, दिख रहा है, दिख रहा है व्यवस्थित, ठीक से दिख रहा है सबको। तो हम क्या करेंगे, अब इसको आगे बढ़ाएंगे, M G is equals to T cos theta multiplied by 2 pi r. ठीक है, तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आगे बढ़ते हैं, इसे आगे बढ़ाते हैं। इसे मैं अब क्या करने वाला हूं, पूछने वाला हूं बेटा।
तो चलिए आगे बढ़ाते हैं expression को। हमने क्या लिख लिया था, M G is equals to T cos theta into two pi R. अब छोटी छोटी चीजें कंसीडर करनी है। Now consider density as density is equals to mass upon volume. तो मास इज इक्वल्स टू क्या लिख सकते हैं, rho into volume, density multiplied by volume हो गया। तो इसको सब्स्टिट्यूट कर लिया, मास की बजाय लिख लिया density multiplied by volume into g into T cos theta into two pi R. अब ये जो शेप है जो ऊपर चढ़ा है ये तो ऐसा ही है ना, तो कौन सा शेप है, सिलेंड्रिकल ही शेप है। No volume of liquid column of cylindrical shape can be indicated as pi R square. ये तो वॉल्यूम है, फॉर्मूला फिक्स है, पाई आर स्क्वायर एच, ये बन गया वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर। तो पाई आर स्क्वायर एच किसकी जगह पे, वॉल्यूम की जगह पे लिख दिया, देखो ग्रीन कलर में लिख दिया है, और हमारा expression भी यहाँ पे आ गया, rho into pi R square h into g is equals to T का cos theta into two pi R. अब हमें क्या करना था, एच की वैल्यू निकालनी थी। पाई कैंसिल यहाँ पे, पाई कैंसिल हो गया, आर कैंसिल हो गया, आर कैंसिल हो गया, सब डिनोमिनेटर में चला गया एच को छोड़ के। तो फॉर्मूला क्या बन गया, H is equals to T two T cos theta upon rho R G. ये फॉर्मूला आपको याद करना है। अब इसमें थीटा क्या है, इसमें थीटा है angle of contact, angle of contact जो यहां पे बना है, यहां पे angle of contact of liquid. तो H is equals to same formula goes for depth also बेटा, डेप्थ के लिए भी यही फॉर्मूला लगेगा, two T cos theta upon rho R G. Depth कह लीजिए या फॉल कह लीजिए, दोनों के लिए फॉर्मूला यही लगेगा, two T cos theta upon rho R G. कभी expression समझ लीजिए, थोड़ा सा और आ गया कि show that height of liquid column is inversely proportional to its radius, तो इतना प्रूव करना पड़ेगा और यहां पे लिखना पड़ेगा। Show that height of liquid column is inversely proportional to density of density of liquid, फिर भी आपको यही प्रूव करना है। प्रूफ तो आसान होता है, अगर एक बार समझ लीजिएगा तो प्रूफ बहुत कैसे हो जाएगा, आसान हो जाएगा। होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। कमेंट बॉक्स में लिखते रहिए, चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और इसके बाद में भी हम आगे पढ़ाते रहिए। आप बेटा पढ़ते रहिए, ये सब लिख के मुझे भेजिए, आपको तो पता है कहां पे भेजना है, तो पढ़ते रहिए, मैं पढ़ाता रहूंगा। Thank you very much.